नमस्कार साथियों, मैं मनीष आप सभी दोस्तों का एक बार पुनः स्वागत करता हूं सर्वज्ञ क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। आज की क्लास को हम लोग आरंभ करेंगे, लेकिन आरंभ करने से पहले जो भी मित्र पहली बार चैनल पर हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस सेशन को आप लाइक जरूर करें और इस सेशन के लिंक को अपने दोस्तों तक पहुंचाना मत भूलिएगा। आज का टॉपिक आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। हाल फिलहाल में कई बार हम लोगों ने chakravat के ऊपर डिस्कशन किया है, खासकर जो tropical cyclone है, क्योंकि जैसे ही समर सीजन गुजरता है उसके तुरंत उपरांत इस प्रकार के जो chakravat होते हैं उनके आने की इंटेंसिटी और जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बढ़ जाती है, यानी अधिक तीव्रता से आते हैं और बार बार आते हैं। इसीलिए विश्व के किसी न किसी क्षेत्र में हर पंद्रह बीस दिन में इस प्रकार का tropical cyclone देखने को मिलता है, खासकर इस सीजन में जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो फिलहाल आज की क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। सभी लोग क्लास में जुड़िए और ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ा करो और वीडियो को आप पूरा देखा करो। देखो, मैं आपको बता दूं कि जो भी इस प्रकार के वीडियोस मैं आपके लिए बनाता हूं और आपको डिलीवर करता हूं, इनका प्राइमरी टारगेट ये होता है कि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए। इसीलिए एग्जाम में पूछे जाने योग्य हर एक कॉन्सेप्ट, हर एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैं रखता हूँ। इस वीडियो को बनाने का टारगेट ये बिल्कुल नहीं है कि आपका मनोरंजन किया जाए। मैंने देखा है कि कई ऐसे लोग हैं जो इस प्रकार के वीडियो में जो प्राइमरी कंटेंट है, यानी जो एग्जाम के लिए उपयोगी है, उस कंटेंट को देने के बजाय उसमें उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करते हैं जो कि आपके लिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो। मैं फोकस करता हूं केवल और केवल कंटेंट पर, और हम लोग बातचीत करते हैं टू द पॉइंट। यानी टू द पॉइंट का मतलब ये होगा कि बिना डाइवर्जन के केवल उन चीज़ों के ऊपर फोकस किया जाएगा जहां से हंड्रेड परसेंट तय है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। तो आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। और इस chakravat का यहाँ पर नाम सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। इसका नाम आप सभी को बहुत ही क्लियरली दिख रहा होगा। इसका नाम है typhoon shanshan. अभी मैं बात कर रहा था कि भाई उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर typhoon शब्द का प्रयोग किया गया है, ऐसा क्यों है? अभी 10 मिनट के डिस्कशन में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। शानशान कौन से क्षेत्र में आया है? तो जापान के क्षेत्र में आप बोल सकते हैं, या प्रशांत महासागर का पश्चिमी और उत्तरी भाग भी इसे बोला जा सकता है। इसमें दो चीजों के ऊपर बातचीत होगी। एक तो करंट में जो शानशान आया है इसकी हम लोग व्याख्या करेंगे, और दूसरा जो chakravat का बेसिक कॉन्सेप्ट होता है इसके ऊपर भी हम लोग बातचीत करेंगे। मतलब दोनों चीजें होंगी। जो इसका स्टैटिक पार्ट होगा वो भी आपका कंप्लीट हो जाएगा, और दूसरी तरफ जो अभी लेटेस्ट में chakravat आया है उससे संबंधित जो चीजें होंगी वो भी हम लोग देख लेंगे। यहां से <coughs> सॉरी एक चीज और क्लियर हुई होगी कि एक तरफ तो आपको इंफॉर्मेटिव चीजें इसमें देखनी है जो कि इससे जुड़ी हुई है, और दूसरी तरफ आपको कॉन्सेप्चुअल चीज़ें देखनी है जो कि इससे जुड़ी हुई हैं। तो दोनों चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, इसमें क्या सूचना है और क्या अवधारणा है। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले इसका मैं फ्रेमवर्क आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ कि इसमें हम लोग क्या-क्या डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये chakravat चीज़ क्या होती है, दूसरा chakravat में पवन की दिशा क्या होती है। इस प्रकार की बातें इससे पहले वीडियोज़ में भी की जा चुकी हैं।
क्या सभी निम्न वायुदाब के जो केंद्र होंगे उन्हें हम लोग chakravat कहेंगे? जब हम लोग डिस्कस करेंगे कि chakravat क्या होता है तो उसमें आप क्या पढ़िएगा कि जो chakravat होता है वह निम्न वायुदाब का केंद्र होता है, यानी एक लो प्रेशर का केंद्र होता है जिसके चारों तरफ आपको हाई प्रेशर की समदाब रेखाएं देखने को मिल जाएंगी। लेकिन क्या इस प्रकार के जितने भी स्ट्रक्चर होते हैं उन सबको chakravat कहा जा सकता है, इस पर हम लोग बातचीत करेंगे। फिर chakravat के प्रकारों पर हम लोग आएंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा उष्णकटिबंधीय chakravat के विकास के लिए आवश्यक दशाएं या शर्तें कौन-कौन सी होंगी, और फिर chakravat के क्षेत्रीय नाम पर हम लोग बातचीत करेंगे। क्षेत्रीय नाम में ही एक नाम हम लोग कौन सा पढ़ेंगे, एक सेकेंड, क्षेत्रीय नाम में एक नाम आपको पढ़ने को मिलेगा typhoon. typhoon एक रीजनल नेम है और किसका, tropical cyclone का। तो इन सब पॉइंट्स के ऊपर हम लोगों को आज की क्लास में डिस्कशन करना है। आप सभी ने <laughs> चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और इस क्लास के लिंक को शेयर भी कर दिया होगा। इस उम्मीद के साथ आज की क्लास को मैं स्टार्ट करता हूं। बहुत ही ध्यान से भाई देखिए, देखें जरा। सबसे पहले मुद्दा ये उठता है कि भाई chakravat जो है ये क्या होता है, तो ध्यान से देखो। मैंने बताया कि chakravat एक लो प्रेशर का केंद्र होता है, लो प्रेशर का केंद्र, यानी chakravat के केंद्र में सदैव ही लो प्रेशर देखने को मिलेगा। जैसे जैसे बाहर की तरफ जाइएगा तब आपको क्या मिलेगा, हाई प्रेशर। जैसे यहां पर भी हाई प्रेशर, यहां पर भी हाई प्रेशर और यहां पर भी हाई प्रेशर होगा। लेकिन यहां पर जो हाई प्रेशर है वो इसकी तुलना में अगर आप देखिएगा तो कम देखने को मिलेगा, और यहां पर जो हाई प्रेशर है वो इसकी तुलना में कम देखने को मिलेगा। यानी जैसे जैसे सतह से केंद्र की तरफ बढ़िएगा तो हाई प्रेशर की इंटेंसिटी जो होगी ये लगातार कम होती चली जाएगी। दूसरे शब्दों में आप ये बोल सकते हैं कि जैसे जैसे केंद्र की तरफ बढ़िएगा लो प्रेशर की इंटेंसिटी लगातार यहाँ पर बढ़ती चली जाएगी। इस प्रकार के जितने भी स्ट्रक्चर होते हैं उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हें साइक्लोन कहा जाता है। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, chakravat कहते हैं। तो chakravat के बारे में पहली चीज आपको क्या ध्यान रखना है कि निम्न वायुदाब का केंद्र होगा, निम्न वायुदाब का केंद्र होगा जो कि हाई प्रेशर की समदाब रेखाओं से घिरा रहता है। हाई प्रेशर की समदाब रेखाओं से घिरा रहता है। समदाब रेखाओं से क्या होता है, घिरा रहता है। मैं आपको बहुत ही आराम से बताऊंगा क्योंकि एग्जाम क्लियर करने के हिसाब से ही मैं आपको बता रहा हूं, जो कि हाई प्रेशर की समदाब रेखाओं से घिरा रहता है, घिरा रहता है। ये इस डायग्राम में मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया था कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं। यहां पर समदाब रेखाएं शब्द लिखा गया है जिन्हें हम लोग इंग्लिश में आइसोबार्स लाइन कहते हैं। और समदाब रेखा क्या होती है, तो ध्यान रखिएगा समान वायुदाब, समान वायुदाब, को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखाएँ होती हैं, इन रेखाओं को ही हम लोग किस नाम से जानेंगे? इन्हें आइसोबार्स लाइन कहा जाता है, समदाब रेखा के नाम से जाना जाता है। तो इतने डिस्कशन से आपको थोड़ा सा आइडिया लग रहा होगा कि chakravat वास्तव में क्या होता है। एक दो चीजें आप और ध्यान रखिएगा, जहाँ पर चक्रवाती दशा उत्पन्न होती है वहाँ पर ध्यान रखिएगा लो प्रेशर का केंद्र डेवलप होगा और यहाँ पर जो हवाएँ होंगी उनका अभिसरण होगा, यानी उनका यहाँ पर कन्वर्जेंस होगा, यानी इधर उधर से आकर हवाएँ यहाँ पर कन्वर्ज करेंगी। आप ध्यान से देखिएगा यहाँ पर जो हवाएँ हैं वो क्या हो रही हैं, कन्वर्ज हो रही हैं। कन्वर्ज होने का मतलब इनका आपस में अभिसरण हो रहा है। और जहाँ पर इस तरीके से हवाओं का अभिसरण होता है वहाँ पर वायु का आरोहण होगा, वायु का आरोहण होगा। और एक चीज आपको ध्यान रखना है कि जब कभी वायु का आरोहण होता है तभी मौसम में परिवर्तन होता है, तभी मौसम में क्या होता है, परिवर्तन होता है। और इसका रिवर्स भी आप सोच सकते हैं कि जहाँ पर वायु का अवरोहण होगा वहाँ पर मौसम शांत रहेगा, मौसम में किसी भी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार के कंडीशन को ही हम लोग क्या कहते हैं, ये साइक्लोनिक कंडीशन होती है, जिसे आपको ध्यान रखना है। आप ध्यान से देखिए, chakravat में पवन की दिशा क्या होती है, chakravat में पवन की दिशा क्या होती है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई पवन की दिशा क्या होती है। तो ये तो खैर आपने पढ़ा होगा कि जो पवन की दिशा होती है वो दोनों गोलार्धों में अलग-अलग होती है। जैसे अगर उत्तरी गोलार्ध की बातचीत करें नदर्न हेमिस्फीयर में तो ये क्लॉकवाइज होती है, और अगर दक्षिणी गोलार्ध में यानी सदर्न हेमिस्फीयर की बातचीत करें तो यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये तो पवन की दिशा मैंने आपको बता दी कि विंड जो होता है वो किस डायरेक्शन में घूम रहा होता है। अब आपसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा कि chakravat में पवन की दिशा क्या होती है। इस वाले डायग्राम को आप ध्यान से फोकस करिए। यहाँ पर पवन की दिशा के बारे में बताया गया कि पवन की दिशा क्या होती है। आपको पता होना चाहिए कि भाई यहाँ पर ये जो केंद्र है इसमें हाई प्रेशर है, ये थोड़ा सा ब्लर है और मुझे नहीं लग रहा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि नहीं देख पा रहे होंगे। आ, स्क्रीन में तो खैर क्लियर दिख रहा है। चलिए भाई, यहाँ पर ये हाई प्रेशर का केंद्र है और आप एक चीज ऑब्जर्व करिए कि जैसे जैसे आप बाहर की तरफ जाइएगा वैसे वैसे लगातार यहाँ पर लो प्रेशर बढ़ता चला जाएगा, या आप कहिए कि हाई प्रेशर की इंटेंसिटी में कमी आ रही है। इसका मतलब अगर यहाँ पर हाई प्रेशर है तो यहाँ पर क्या होगा, लो प्रेशर होगा, और यहाँ पर क्या होगा, लो प्रेशर। इस लो प्रेशर और इस लो प्रेशर में कंपेयर करिएगा तो बाहर वाला लो प्रेशर आपको अधिक देखने को मिलेगा, यानी सतह से जैसे जैसे बाहर जा रहे हैं लगातार लो प्रेशर की इंटेंसिटी बढ़ती चली जा रही है। और पवन चलने का कॉन्सेप्ट क्या होता है, पवन सदैवी हाई प्रेशर से किस तरफ चलती है, लो प्रेशर की तरफ चलती है। अगर यहाँ पर हाई प्रेशर है तो यहाँ पर क्या होगा, लो प्रेशर होगा, और पवन यहाँ पर कैसे चल रही है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। पवन के चलने की डायरेक्शन मैंने अभी बताया था कि उत्तरी गोलार्ध में क्या होती है, नदर्न हेमिस्फीयर में क्या होती है। ध्यान से देखिए, ये उत्तरी गोलार्ध का डायग्राम बना हुआ है, इसमें आप देख रहे होंगे कि ये क्लॉकवाइज है, कैसी हो जाएगी ये आपको यहाँ पर क्लॉकवाइज दिख रही होगी। तो ये तो यहाँ पर पवन चलने का कॉन्सेप्ट हो गया। अब ध्यान से देखिए, इधर वाला जो डायग्राम है इसमें बताया गया कि chakravat chakravat नदर्न हेमिस्फीयर यानी उत्तरी गोलार्ध में कैसे चलता है, उसके चलने की यहाँ पर डायरेक्शन क्या होगी। आप समझिए कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ इस तरीके से पवन जा रही थी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ऐसे पवन यहाँ पर चलती चली जा रही है। ठीक इसी समय इसके आसपास के क्षेत्र में अगर बहुत ही इंटेंस लो प्रेशर का केंद्र विकसित हो जाए, यानी एकदम से तीव्र गति से यहाँ पर लो प्रेशर का विकास हो जाए, तो ये जो हाई प्रेशर से चलने वाली पवन इस तरीके से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम के जा रही थी, ये यहाँ पर इस तरीके से आकर्षित हो जाएगी। किस तरीके से आकर्षित हो जाएगी? इस तरीके से यहाँ पर आकर्षित होकर इस लो प्रेशर के केंद्र पर पहुंच जाएगी। आप देखिए यहाँ पर इनके चलने की दिशा कैसी थी, क्लॉकवाइज, और यहाँ पर इनके चलने की दिशा कैसी हो गई है, एंटी क्लॉकवाइज हो गई है, एंटी क्लॉकवाइज। पहले ये चीज आप ध्यान से समझ लीजिए। देखो जो पवन होती है वो उत्तरी गोलार्ध में सदैव क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करती है, और जो chakravat होता है ये उत्तरी गोलार्ध में सदैव ही एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है। और ऐसा क्यों होता है ये बहुत ही संक्षेप में मैंने आपको बता दिया। इसी कंडीशन को अगर आप रिवर्स कर दीजिएगा तो ये वाला जो एग्जाम्पल दिया गया ये दक्षिणी गोलार्ध का, देखो ये नदर्न हेमिस्फीयर का ऊपर वाला डायग्राम है और सदर्न हेमिस्फीयर का ये नीचे वाला डायग्राम यहाँ पर दिया गया है। इधर आप ध्यान से देखिए ये पवन के चलने की दिशा दी गई है, पवन के चलने की दिशा, और कौन से गोलार्ध में, सदर्न हेमिस्फीयर के अंतर्गत। और ये कैसी होती है तो अभी मैंने आपको बताया था एंटी क्लॉकवाइज होती है, एंटी क्लॉकवाइज आपको दिख रहा होगा। और इधर जो दिया गया ये chakravat, chakravat में पवन की दिशा क्या होती है, chakravat, और वो भी कहां पर, सदर्न हेमिस्फीयर के अंतर्गत, सदर्न हेमिस्फीयर में। और यहां पर आप देख रहे होंगे कि इसके चलने की दिशा क्या हो जाएगी, क्लॉकवाइज हो जाएगी। अब बहुत ही ध्यान से देखो, देखो पवन उत्तरी गोलार्ध में कैसे चलती है, यहां पर भी बताया कि क्लॉकवाइज, दक्षिणी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज, और इसका रिवर्स जो होता है वो साइक्लोन होता है। साइक्लोन उत्तरी गोलार्ध में कैसे चलेगा, एंटी क्लॉकवाइज, और साइक्लोन दक्षिणी गोलार्ध में कैसे चलता है, क्लॉकवाइज चलता है। तो chakravat के अंतर्गत पवन की दिशा क्या रहती है ये आपको जरूर ध्यान रखना है। अभी तक दो मुद्दे क्लियर हो गए होंगे, एक तो chakravat क्या होता है और दूसरा आपको ये आइडिया लगा होगा कि chakravat में पवन की दिशा क्या होती है। अगली चीजों के ऊपर हम लोग बातचीत कर लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। क्या सभी निम्न वायुदाब के केंद्र को हम लोग chakravat कहेंगे? एक चीज तो आपको पता चल गई कि भाई जो chakravat होता है वह निम्न वायुदाब का केंद्र होता है, और ऐसे निम्न वायुदाब के केंद्र तो कई हो सकते हैं, लेकिन क्या हर एक प्रकार के निम्न वायुदाब के केंद्र को chakravat कहा जाएगा? इसे ध्यान से समझिए। इसे परिभाषित किया गया है डब्ल्यू एम ओ के द्वारा। डब्ल्यू एम ओ, डब्ल्यू एम ओ का मतलब क्या हो जाएगा, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, यानी हिंदी में इसे कहा जाएगा विश्व मौसम संगठन। विश्व मौसम संगठन ने परिभाषित किया कि वास्तव में किस प्रकार के लो प्रेशर के केंद्र को हम लोग chakravat मानेंगे। इसमें तीन परिस्थितियों की परिकल्पना इसके द्वारा की गई है। तीन परिस्थितियां कौन-कौन सी हैं, ध्यान से देखिए। सबसे पहले यदि chakravat में जो लो प्रेशर का केंद्र बन रहा है उसमें पवन की गति, ये किस आधार पर है, पवन की गति के आधार पर है, जो मैं यहाँ पर कैटेगराइजेशन आपको बता रहा हूँ। यदि यह 16 मीटर प्रति सेकंड से कम है, से कम, तो इसे ट्रॉपिकल डिप्रेशन का नाम दिया गया है डब्ल्यूएमओ के द्वारा। इसे कहा जाएगा ट्रॉपिकल डिप्रेशन, ट्रॉपिकल डिप्रेशन। हिंदी में ये इसे क्या कहेंगे? उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय, कटिबंधीय अवदाब के नाम से जाना जाता है। अगर आप नोट्स बना के पढ़िएगा फिर आपको और ही आनंद आएगा। अवदाब के नाम से जाना जाता है, उष्णकटिबंधीय अवदाब के नाम से जाना जाता है। यानी अगर 16 मीटर प्रति सेकंड से कहीं पर गति आपको कम मिले और इस प्रकार की संरचना मिले, यानी केंद्र में आपको लो प्रेशर देखने को मिल जाए और बाहर जैसे जैसे निकलिए हाई प्रेशर की इंटेंसिटी बढ़ती चली जाए, और यहाँ पर जो वायु की गति है वो 16 मीटर प्रति सेकंड से कम है, तो इसे डब्ल्यूएमओ क्या कहता है? यह ट्रॉपिकल डिप्रेशन यानी उष्णकटिबंधीय अवदाब हो जाएगा। दूसरा ध्यान से देखिएगा, अगर 16 मीटर से लेकर 32 मीटर प्रति सेकंड तक पवन की गति आपको देखने को मिल जाए तो इसे यहाँ पर स्टॉर्म के नाम से जाना जाता है। इसे क्या कहा जाता है? इसे ट्रॉपिकल स्टॉर्म कहा जाता है, ट्रॉपिकल स्टॉर्म कहा जाता है। हिंदी में इसे कहा जाएगा उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय, कटिबंधीय तूफान का नाम दिया जाता है। स्टॉर्म का मतलब क्या होता है? तूफान होता है। ये दूसरी चीज आपको ध्यान रखना है। और अगर इस प्रकार की जो पवन की गति होगी, इसकी गति 32 मीटर प्रति सेकंड से अधिक हो जाती है, अगर ये इससे अधिक हो जाती है तब इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे साइक्लोन का नाम दिया गया है, साइक्लोन। हिंदी में इसे हम लोग chakravat कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं? chakravat कहते हैं। तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि बताइए भाई chakravat क्या होता है, तो संक्षेप में इसे आप कैसे परिभाषित करिएगा कि chakravat एक निम्न वायुदाब का केंद्र होता है जो कि उच्च वायुदाब की समदाब रेखाओं से घिरा होता है, जिसमें वायु की गति कम से कम 32 मीटर प्रति सेकंड से अधिक होती है। और इस प्रकार के लो प्रेशर के केंद्र को हम लोग क्या कहेंगे? इसे ही chakravat कहा जाता है। आप एक ही चीज ये समझ पाएंगे कि भाई जितने भी प्रकार के लो प्रेशर के केंद्र होते हैं सबको chakravat हम लोग नहीं कहेंगे। परिस्थिति के अनुसार इसे उष्णकटिबंधीय अवदाब भी कहा जा सकता है, इसे ट्रॉपिकल स्टॉर्म भी कहा जाता है और इसे हम लोग साइक्लोन यानी chakravat के नाम से भी जानते हैं। तो तीनों में मुख्य फर्क क्या होता है, ये चीज आपको अच्छे से समझ आई होगी। तीन चार मुद्दे आपके क्लियर हो गए। अगला ध्यान से देखिए, अब चक्रवातों के प्रकार आपको देखने कि chakravat जो होते हैं ये कितने प्रकार के होते हैं। बहुत ही संक्षेप में आपको बताता हूं। chakravat मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। एक प्रकार जो होता है इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे मध्य अक्षांशीय chakravat कहा जाता है, क्योंकि मध्य अक्षांशीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। मध्य अक्षांशीय chakravat ये मुख्य रूप से आपको 60 डिग्री।
अक्षांशीय रेखा के आसपास के क्षेत्र में देखने को मिलेंगे, जो कि पृथ्वी में आपको पता है विषुवत रेखा और ध्रुवीय प्रदेशों के बीच का क्षेत्र होता है, इसीलिए इसे कहा जाता है मध्य अक्षांशीय chakravat. यहाँ का जो ताप तापमान रहता है वो बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होता और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होता है, इसीलिए कई बार इसे हम लोग शीतोष्ण chakravat के नाम से भी जानते हैं, शीतोष्ण chakravat के नाम से भी जानते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, शीतोष्ण chakravat भी इसे कहा जाता है। और आपको पता है कि जहां पर ठंडी और गर्म हवाएं एक साथ जाकर मिलती हैं, यहां पर एक तो ध्रुवीय पवन और दूसरी आपको पता है पछुआ पवन आपस में मिलती हैं। तो यहां पर किसकी घटना होती है? वाताग्र के निर्माण की घटना होती है। वाताग्र का निर्माण कहां पर होता है? जहां पर दो विपरीत स्वभाव की पवनें आपस में जाकर मिलती हैं। जैसे इस क्षेत्र के अंतर्गत मैंने बताया कि ध्रुवीय ठंडी पवन और पछुआ गर्म पवन यहां पर जाकर मिलती है, इसलिए यहां पर फ्रंट का निर्माण होता है, वाताग्र का निर्माण होता है। इसीलिए इस प्रकार के चक्रवातों को हम लोग वाताग्री chakravat के नाम से भी जानते हैं, इन्हें वाताग्री chakravat भी कहा जाता है। तो देखो इनके यहाँ पर तीन तीन नाम हैं। मध्य अक्षांशीय chakravat क्यों कहा जाता है? क्योंकि मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में आते हैं। शीतोष्ण chakravat क्यों कहा जाता है? क्योंकि शीत और उष्ण दोनों प्रकार के यहाँ पर गुण वाले चक्रवातों का विकास होता है। और वाताग्री chakravat इसलिए कहेंगे क्योंकि यहाँ पर chakravat का निर्माण ही वाताग्र के माध्यम से होता है, जिसे इंग्लिश में फ्रंटोजेनेसिस कहा जाता है। हालांकि आपके यूपीएससी के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा गया है, वाताग्र के जन्म से वाताग्र के क्षय तक की प्रक्रिया क्या होगी। वाताग्र जनन का मतलब जहां से वाताग्र का निर्माण होता है, और क्षय का मतलब जहां पर इसका क्षय यानी विनाश होता है, समापन हो जाता है। ये प्रक्रिया एक चक्र के समान चलती रहती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, साइक्लोजेनेसिस कहते हैं या फ्रंटोजेनेसिस के नाम से जाना जाता है। ये चीज हम लोग आगे डिस्कस करेंगे किसी अन्य क्लास में। दूसरे प्रकार का जो chakravat होता है इसे उष्णकटिबंधीय chakravat कहा जाता है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, उष्णकटिबंधीय chakravat कहते हैं। उष्णकटिबंधीय chakravat के नाम से जाना जाता है। हिंदी में इसे उष्णकटिबंधीय कहते हैं और इंग्लिश में क्या कहा जाएगा, tropical cyclone के नाम से जाना जाता है, tropical cyclone. अब tropical cyclone जैसा कि आपको नाम से ही दिख रहा होगा कि ये केवल और केवल उष्णकटिबंधीय प्रदेश में आते हैं, यानी जो गर्म प्रदेश होते हैं इसके अंतर्गत देखने को मिलेगा। मुख्य रूप से अगर इसके आने का क्षेत्र देखिएगा तो जीरो डिग्री से लेकर तीस या पैंतीस डिग्री के क्षेत्र तक इनका प्रभाव देखने को मिल जाएगा, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, क्योंकि पृथ्वी पर इसी क्षेत्र को हम लोग उष्णकटिबंध के नाम से जानते हैं। बिल्कुल सही आपने सोचा। अगला देखें ध्यान से, अगला देखिए, अब दो प्रकार के आपको पता चल गए। अब देखो ध्यान से, जो आज का मुद्दा हम लोगों का जुड़ा हुआ है, जो आज chakravat हम लोग पढ़ेंगे, वो एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय chakravat है। इसलिए जो मध्य अक्षांशीय chakravat हैं उस मुद्दे को आज हम लोग इग्नोर करके चलेंगे। भविष्य में जब कभी शीतोष्ण कटिबंधीय chakravat आएगा तो फिर हम लोग वहां पर उष्ण कटिबंध के बारे में नहीं पढ़ेंगे, बल्कि उस समय आपको शीतोष्ण कटिबंध के बारे में बताया जाएगा। ध्यान से समझिए जरा, उष्णकटिबंधीय chakravat के विकास के लिए कौन कौन सी आवश्यक शर्तें होंगी, कौन सी ऐसी कंडीशंस होंगी जिनके फुलफिल होने पर इस प्रकार का chakravat आएगा। वैसे तो कई परिस्थितियां हैं, लेकिन मुख्य रूप से आपको तीन परिस्थितियां जरूर ध्यान रखना है, तीन शर्तों को ध्यान रखना है। अगर ये तीन शर्तें एक साथ पूरी हो जाती हैं तो फिर इस प्रकार के chakravat का विकास हो जाता है, जिसमें सबसे पहली शर्त होती है, इसे geography के अंतर्गत हम लोग एमएसएसटी के नाम से जानते हैं। एमएसएसटी का मतलब क्या हो जाएगा, मैं लिखूंगा नहीं, बोले दे रहा हूं, मिनिमम सी सरफेस टेम्परेचर। क्या हो जाएगा? मिनिमम सी सरफेस टेम्परेचर हो जाएगा। यानी सागरी जो सतह होगी उसको एक निश्चित तापमान तक गर्म होना होगा, और जब वह उस निश्चित तापमान तक गर्म हो जाएगी तभी उस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय chakravat के विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियों का निर्माण होगा। और ये टेम्परेचर यहां पर कितना होगा, तो लगभग ध्यान रखिएगा, एग्जैक्ट नहीं, लगभग मैं यहां पर लिखे दे रहा हूं 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। यानी अगर सागरी क्षेत्र का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास तक गर्म हो जाता है तो फिर वहां पर इस प्रकार के chakravat के लिए अनुकूल दशाओं का निर्माण होगा। अगला ध्यान से देखिएगा, दूसरा क्या होता है, दूसरा ये होता है कि उस क्षेत्र में कोरियोलिस बल, कोरियोलिस कोरियोलिस बल प्रभावशाली होना चाहिए, प्रभावशाली होना चाहिए, यानी शक्तिशाली होना चाहिए। प्रभावशाली या शक्तिशाली होने का मतलब ये होगा कि उसमें इतनी क्षमता होनी चाहिए कि उस क्षेत्र में बहने वाली पवनों की दिशा को वह परिवर्तित कर सके, उसमें रोटेशन उत्पन्न कर सके। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए भाई जीरो डिग्री का जो क्षेत्र होगा, यानी जो विषुवत रेखा का क्षेत्र है, यहाँ का तापमान तो बहुत ज़्यादा रहता है, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा तापमान देखने को मिल जाएगा, लेकिन फिर भी क्या कारण है कि इस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का विकास नहीं होता है? तो इसका आंसर आपको मिल चुका होगा, क्योंकि जो जीरो डिग्री का क्षेत्र होता है यहाँ पर कोरियोलिस बल का जो प्रभाव होगा, कोरियोलिस फोर्स का जो प्रभाव होगा, ये बहुत ही नगण्य होता है, नाम मात्र का होता है। इस क्षेत्र में कोरियोलिस बल इतना प्रभावी नहीं होता कि पवनों को घुमा सके, इसीलिए अधिक तापमान होते हुए भी यहाँ पर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का विकास नहीं हो पाता है। आप समझ पाए होंगे। तो पहली कंडीशन क्या एमएसएसटी होना चाहिए, दूसरा उस क्षेत्र का कोरियोलिस बल भी प्रभावशाली होना चाहिए, और तीसरी इंपॉर्टेंट शर्त क्या होगी कि जो वहां का ऊपर वाला क्षेत्र होगा, ऊपर का मतलब जैसे वायुमंडल में आपने सर क्षोभ सीमा का नाम सुना होगा, क्षोभ सीमा, क्षोभ सीमा के समीप समीप जेट स्ट्रीम का प्रभाव नहीं होना चाहिए, जेट स्ट्रीम का प्रभाव नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए।
क्योंकि आपको पता है भाई नीचे से इस तरीके से आपने संरचना पढ़ी होगी चक्रवात की, और इसी समय अगर कोई ऊपर जेट स्ट्रीम बहती है तो वो इस संरचना को विकसित नहीं होने देती है और वहीं पर इस प्रकार के चक्रवात का विनाश हो जाता है, क्षय हो जाता है। तो तीन परिस्थितियां देखो एक साथ फुलफिल होनी चाहिए। एक तो एमएसएसटी होना चाहिए, उस क्षेत्र का कोरियोलिस बल जो होगा वो प्रभावशाली होना चाहिए, और क्षोभ सीमा के समीप किसी भी प्रकार की जेट स्ट्रीम की अनुपस्थिति आवश्यक है। ये तीनों परिस्थितियां जब एक साथ पूरी हो जाती हैं तब हम लोग क्या कहेंगे कि इस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय चक्रवात के विकास के लिए सभी अनुकूल दशाएं उत्पन्न हो गई हैं। तीनों परिस्थितियां एक साथ पूरे होने पर ही इस प्रकार के चक्रवात का विकास होता है। इसीलिए इस प्रभाव को कई बार हम लोग geography के अंतर्गत ट्रिगर इफेक्ट के नाम से भी जानते हैं। ट्रिगर इफेक्ट का मतलब आप समझ गए भाई, ट्रिगर कहाँ पर होता है? गन में होता है। और गन में गोली कैसे चलती है? जब आप कारतूस पहले उसमें लगा लीजिए, सटीक निशाना आप लगा लीजिए और फिर ट्रिगर को आप वहां पर दबाइए। ऐसा नहीं कि खाली ट्रिगर दबा रहे हो और गोली वोली कुछ उसमें है ही नहीं, तो फिर कभी भी गोली उससे निकलेगी ही नहीं। ठीक इसी तरीके से सारी परिस्थितियां जब अनुकूल होती हैं तब उष्णकटिबंधीय चक्रवात का विकास होता है। I hope आप लोग समझ पाए होंगे कि ये चीज़ क्या होती है। अब देखो इन चक्रवातों के क्षेत्रीय नाम भी होते हैं। अलग अलग क्षेत्र में इस प्रकार के चक्रवातों को अलग अलग नाम से जाना जाता है। ध्यान से देखिए, जैसे ये जो क्षेत्र है इसे हम लोग कैरिबियन सी बोलते हैं, शॉर्ट में लिखे दे रहा हूं, इसे कैरिबियन सी कहा जाता है। और इस क्षेत्र में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात आता है इसे हरिकेन का नाम दिया गया है। इसे हम लोग क्या कहते हैं? हरिकेन। ऑस्ट्रेलिया के क्षेत्र में जब इस प्रकार के चक्रवात आते हैं तो इसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? इसे विली विली का नाम दिया गया है। इसे यहां पर क्या कहा जाता है? विली विली का नाम दिया गया है। ये आपका हिंद महासागर का क्षेत्र है, यह भारत के आसपास का क्षेत्र है। जब यहां पर इस प्रकार के चक्रवात आते हैं तो इन्हें हम लोग चक्रवात ही कहते हैं। इंग्लिश में इसे क्या कहा जाता है? इंग्लिश में इसके लिए शब्द आता है चक्रवात। अगला देखिए, इस रीजन के अंतर्गत जो फिलीपींस है, इंडोनेशिया है, इन रीजन्स के अंतर्गत जब इस प्रकार के चक्रवात आते हैं तो यहां पर इन्हें वाग्यु के नाम से जाना जाता है। यहां पर इसे क्या कहा जाता है? वाग्यु के नाम से। ये आपका यहां पर जो रीजन होगा ये साउथ चाइना सी या आप कहिए कि चीन का क्षेत्र हो जाएगा। इस क्षेत्र के अंतर्गत अगर इस प्रकार के चक्रवात आते हैं तो इन्हें यहां पर typhoon के नाम से जाना जाता है। और जापान सागर के अंतर्गत मुख्य रूप से अगर ये आते हैं तो इन्हें यहां पर टाइफू के नाम से जाना जाता है, टाइफू के नाम से जाना जाता है। सेम चीज है, आप समझिए, typhoon, टाइफू, वाग्यु, chakravat, विली विली और हरिकेन, इनमें कोई फर्क नहीं है। ये सभी उष्णकटिबंधीय चक्रवात के क्षेत्रीय नाम हो जाएंगे। अभी जो चक्रवात आया है वो किस क्षेत्र में आया है? वो typhoon के अंतर्गत आया। देखो एक चीज और समझ लो, जो प्रशांत महासागर का ये कौन सा भाग हुआ? प्रशांत महासागर का।
ये जो भाग है इसे हम लोग कहेंगे प्रशांत महासागर का पश्चिमी भाग। इस क्षेत्र में मुख्य रूप से इसे typhoon के नाम से ही जाना जाता है। जापान में अगर देखिएगा तो बहुत ही स्पेसिफिक होके अगर यहाँ पर आप पढ़ना शुरू करिएगा तब इसका नाम टाइफू आपको मिल जाएगा, वरना ऐसा नहीं कि भाई टाइफू typhoon अलग अलग, वो एक ही जैसे नाम भी आपको लग रहे होंगे और लगभग एक ही क्षेत्र के अंतर्गत इनका प्रभाव भी आता है। जस्ट मैंने यहाँ पर लिख दिया है अलग अलग, क्योंकि बहुत स्पेसिफिक जिन बुक्स में दिया गया है वहां पर इस क्षेत्र में typhoon कहा गया और इस क्षेत्र में टाइफू कहा गया। आप दोनों को ही typhoon समझ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आज का जो मुद्दा जुड़ा हुआ है वो किससे जुड़ा हुआ है? वो typhoon से जुड़ा हुआ है, या आप कहिए कि टाइफू से जुड़ा हुआ है। अब इसके ऊपर हम लोग दो मिनट चर्चा कर लेते हैं, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस typhoon का नाम क्या है? शानशान हो जाएगा। पहली चीज आप ये समझ पाए होंगे कि भाई ये जो है ये एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय chakravat है, इतना तो आपको आइडिया लग रहा होगा। अब देखो ध्यान से इसमें क्या विशेषताएं हैं। हाल ही में typhoon shanshan ने जापान के क्यूशू द्वीप पर दस्तक दी है। जापान के चार द्वीप हैं जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसमें इनका क्रम तो कई बार पूछा गया। जैसे सबसे उत्तर की तरफ जो महत्वपूर्ण द्वीप है इसे होकाइडो द्वीप के नाम से जाना जाता है, पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो जापान का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा द्वीप है इसे हम लोग होन्शू के नाम से जानते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला यहाँ पर शिकोकू द्वीप हो जाएगा, ये तीसरा द्वीप आपको ध्यान रखना है। और चौथा यहाँ पर क्यूशू द्वीप है। चौथा कौन सा है? क्यूशू द्वीप। इनके क्रम को उत्तर से दक्षिण बहुत अच्छे से देख लीजिए, होकाइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए ये जो अभी यहाँ पर chakravat आया है इसका संबंध क्यूशू द्वीप से है, और क्यूशू द्वीप आपको दिख रहा होगा कहां पर है, ये जो रीजन है इसे हम लोग क्यूशू के नाम से जानते हैं। देखिए जरा, दस्तक दी है, जिससे इस क्षेत्र में तीव्र पवन के साथ साथ तीव्र वर्षा भी यहां पर देखने को मिली है, तीव्र वर्षा देखने को मिली है। जापान सरकार ने कागोशिमा, कागोशिमा आपको यहां पर देखने को मिलेगा, ये जो यहां पर रीजन है इसे कागोशिमा के नाम से जानते हैं। इस प्रकार के chakravat से सबसे ज्यादा यही क्षेत्र प्रभावित हुआ है, इसीलिए इस क्षेत्र में इमरजेंसी जैसी सिचुएशन हो गई है। इमरजेंसी जैसी सिचुएशन क्या, यहाँ पर इमरजेंसी एक तरीके से लगा दी गई है, जो कि एक प्रकार की प्राकृतिक इमरजेंसी है, नेचुरल इमरजेंसी है। कागोशिमा के कुछ इलाकों में लेवल फाइव की इमरजेंसी वार्निंग यहां पर जारी की गई है। ये लेवल फाइव क्या हो जाएगा? लेवल फाइव आप ध्यान रखिएगा ये chakravat की तीव्रता से जुड़ा हुआ है। एक चीज यहां पर और ध्यान रखो, जो उष्णकटिबंधीय chakravat होते हैं उन्हें नापने के लिए एक स्केल का प्रयोग किया जाता है, और इस स्केल को हम लोग सैफिर सिम्पसन स्केल के नाम से जानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नाम सीधे सीधे आपसे पूछा जाएगा कि उष्णकटिबंधीय chakravat जो होते हैं उन्हें मापने के लिए किस स्केल का प्रयोग किया जाता है, तो इसे सैफिर सिम्पसन स्केल के नाम से जानते हैं। ये जो chakravat आया है ये पहले तो भाई धीमे इसमें पवन की गति रही, लेकिन आगे बढ़कर इसमें जो इसकी पवन की गति है ये एक सौ सत्तावन माइल पर आवर तक हो गई।
जिससे पता यह चला कि भाई ये जो है लेवल फाइव के अंतर्गत आ गया। लेवल फाइव के अंतर्गत जो भी आते हैं उनसे बड़े पैमाने पर विनाश होता है, और विनाश ऐसे होता है कि भाई उन्हें रिकवर करवाना बहुत ही असंभव होता है। इस प्रकार का यहाँ पर विनाश देखने को मिलेगा। तो जापान सरकार ने कागोशिमा के कुछ इलाकों में लेवल फाइव की इमरजेंसी वार्निंग को जारी कर दिया है। इस typhoon से लगभग 10 लाख लोग, आप देखिए 10 लाख लोग प्रभावित होने की संभावना, इतने बड़े पैमाने पर इसने लोगों को प्रभावित किया है। तो ये आपका कौन सा है? शानशान है। कौन से क्षेत्र से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा ये जापान सागर से संबंधित है। अगर विकल्प में आपको जापान सागर नहीं मिलता है तब फिर आप लगा लीजिएगा यहाँ पर प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशन। और पैसिफिक ओशन का कौन सा भाग हो जाएगा? तो पैसिफिक ओशन का वेस्टर्न एंड नॉर्दर्न भाग हो जाएगा, यानी उत्तर पश्चिमी भाग हो जाएगा। कौन सा द्वीप सबसे ज्यादा प्रभावित रहा था? तब आप क्या बताइएगा? क्यूशु द्वीप। और कौन सा शहर सबसे ज्यादा प्रभावित रहा था? कागोशिमा द्वीप जो होगा, कागोशिमा शहर इससे सबसे ज्यादा प्रभावित रहा था। तो ये आपका था शानशान नाम का chakravat, जिसके ऊपर हम लोगों ने डिस्कशन किया। जो मुख्य मुद्दा था वो मैंने आपको समझा दिया, इसमें और कुछ खास है ही नहीं। दो चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी हैं, एक तो उष्णकटिबंधीय chakravat का बेसिक जो कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर डिस्कशन किया गया, और दूसरा मैंने आपको बता दिया शानशान typhoon के बारे में। उम्मीद है क्लासेज आपको पसंद आ रही होंगी। अगर पसंद आ रही हैं तो फिर वह शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों को भी थोड़ा सा आप मोटिवेट किया करो कि इस चैनल पर आएँ। आप सभी की सक्रियता जितनी अधिक होगी, हम लोगों की सक्रियता उससे भी ज़्यादा हो जाएगी, यानी कंटेंट आपको और भी अच्छा मिलना शुरू हो जाएगा। आज की क्लास को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। अब कल, कल क्या मतलब शाम को भी आपकी क्लास होनी है, तो अगली जो भी क्लासेज होंगी उन सभी क्लासेज में हम लोग मुलाकात करेंगे। क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत-बहुत धन्यवाद।